अब सेरब पता तो लगाओ कि ये वेपन किश मेटेल चे बना है लकाब पोश्की सच्चाई तो हमने छुपा लिए लेकिन तिमनासा ने मेरे नहले का जवाब दहले से दिये यहां तक कि मेरी सच्चाई जानने के लिए उसने मुझे ही अगवा कर लिए तुम ही बारविर हो और तुम ही नकाब पोश हो इसलिए कह रहा हूं तिमनासा के आने से पहले बला लो मुझे से हाँ अब हाथ मिलाने के लिए हाथ तो खुलना पड़ेगा तुमनासा के भवर में फस्ते हुए मैंने भी द्रिश्यम का इस्तमाल कर दिया अपनी परच्षाई को तिमनासा के पास भेज कर मैं नकाब पोश्बन के विवान की मदद के लिए पहुच किया एक तरफ मुझे तिमनासा की नजरों से बचना था और दूसरी तरफ विवान का शक भी दूर करना था इसलिए देवू की परच्षाई को और नकाब पोश्ब को मुझे अंत में एक करना पड़ा और ऐसा करने के लिए मैंने उसी तरकीग का इस्तमाल किया जिस तरकीब से कोई जादू कर लोगों को धुके में डाल देता है पिछले कुछ दिनों से तुम तलबार की धार पर चल रहे थे बालवीर लेकिन अब तिमनासा से लेकर विवान तक हर किसी को विश्वास हो चुका है ये देबू और नकाब पोश दो अलग लोग है इस वेपन का मंदिल तो सब्कुछ किसी दूसरी प्लैनेट से आया है लेकिन अगर नकाब पोश धरती का रहने वाला है तो उसका ही अत्यार किसी दूसरी लोग से कैसे हो सकता है इतने सारी मेहनत के बाद अजाखिर कार वो देना गया जब सर्वकाल ने मुझे उस छुपी शक्ती के बारे में एक सुराग थिया कैसा सुराग बालवेर? ये सुराग एक पहली के रूप में है वो छुपी शक्ती है कैसे जीव में? जो खुदी अपना पिता है खुदी अपनी माता है सैकडो वर्ष पुराना है खुद अपना विधाता है ये तो बहात ही जटल पहली है इसे सुल्जानी में बहात समय लगेगा बालवेर और ये तुम्हें खुदी सुल्जानी होगी क्योंकि भागे ने ये पहली तुम्हारे हाथों में सौंपी है ठीक है शौरी लेकिन इस पहली के अलावा भी एक और पहली है जो मुझे कब से परेशान की जा रही है कौन सी पहली? भारत नगर में कोई है जो मुझ पर नज़र रखे हुआ है यहां तक यह उसने मेरे कमरे की भी तलाशी नी है आपको क्या लगता है शौरी? कौन हो सकता है ये जासूस? वा ये ये जासूस जो कोई भी है लेकिन तिमनासा के दृष्टी भ्रम जादू के पीछे चुपा होने के कारण मुझे उसकी पहचान नहीं पता चलपा रही है क्या हुआ बालवीर ये तो उस नागनी का जहर है हाँ शौरी प्री जहर दिरे दिरे मेरे शरीर में फैलता ही जा रहा है मैंने अपने जादू से इसे ठीक करने की कोशिश की लेकिन कोई इससर नहीं हो रहा है इन दिव्वे जीविनी पधों के पत्ते मसल कर तुम अभी अपने धाओ कर लगा पालवी अपने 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 जादू इस दिव्य जीविनी की असर से जहर फैलना तो बंद हो क्या लेकिन अभी भी मेरे हाथ से जहर नहीं उतरा जहर का तुमारे शरीर से पूरी तरह बाहर निकलना आवश्यक है नहीं तो धीरे धीरे इस दवा के प्रभाव खत्म होने लगेगा तो शौरी नागिनी के इस जहर को पूरी तरह से मेरे शरीर से कैसे निकला जा सकता है ये विश्व नागिनी के सर्पने तुमारे शरीर में डाला है इसलिए इस जहर को तुम्हारे शरीर से पूरी तरह वो ही निकाल सकती है लेकिन नागे नहीं जहर को मेरे शरीर में से खुद क्यों निकालेगी? मुझे विश्वास है तुम कोई नो कोई उपाय निकाल लोगे बालवीर मुझे शरी इसका तो मैं हल ढून लोंगा लेकिन मा कैसी है पछले कुछ दिनों से अपनी पहचान छपाने में मैं गली लोग नहीं आपाया इसलिए विप्ते दिन हो गए लेकिन वहासे भी नहीं मिल पाये बाल पर एक इस्तती पहले से अच्छी है लेकिन उन्हें पुरी तरह स्थ होने में थोड़ा और समय लगेगा बालवीर ठीक है शरी आप मा का ख्याल रखिएगा खुश रहा बालवीर खुश रहो शरी जल्दी ही फिर मिलेंगे अगर इंके जैसी ममता और ब्यार से भरी मा संसार के हर बच्छे को मिल जाए तो इस संसार में तिम्ना सा जैसे पुराई का कभी जन में ही नहीं हो पाता मा अरे देबू उन तुम आ गए विड़ना दवाई लाए हो हां उससे फ़रक हुआ कुछ दिखाओ मा डॉक्तर ने दवाई नहीं संजीन नहीं बूटी दिये ये देखो हाथ में घावतों के आप निशान भी नहीं बचा एकदम साफ हो गया और दर्द भी नहीं हो रहा है अब देखो न मा उसकीन एकदम चमक रही है एह ना ममी ममी मुझे पॉट भूख लगिया चल दी खाना लगिये ना हाँ हाँ ला रहे है कहां रह गए ममी क्या हुआ भईया टेबल पर इतना टेश्टी खाने रखाए और आप इस वेपन को क्यों को रहे हो हुआ यह यह तो नकाब पूश्टी आ रहा है ना तुम्हारे पस कैसा है यह यह थे इंपोर्टन नहीं है हम इंपोर्टन यह है कि है अस वेपन से मिझे बहुत बड़ा सोराग बिल गिलिया है जिस्जे मैं लागा पूश्ट तक बहुत शक्ता हूँ हमें उस नकाब पोष्ट को किसी भी हालत में धूढ़ना होगा लेकिन क्यों क्यों धूढ़ना होगा तिम नाशा नागिनी के साफ ने उसे डसी लिया है ना बहुत जल्द अपनी मौथ से मिलना ही वादा नहीं बैमार मुझे उनकाब पोष्ट जिन्दा चाहिए क्योंकि मुझे उसे एक सवाल का जवाब चाहिए कयसा जवाब इस सवाल का जवाब की सरकाल ने उसे कौन सी पहली बताई है जिसे सुल्ज़ा कर वो छुपी शक्ति तक बहुंच सकता है चुप क्यों धमार से कौन्टे सवाल का जाप चाहिए तुम्हार? जहरी ने पेड को अगर काट भी दिया जाया ना भेमार तो भी उस पर से नए पत्ते निकलने की संभावना होती है इसलिए मैं उस नकात पोश को मारने से पहले ये जानना चाहती हूं कि उसकी जड़े कहा तक पहली हुई है क्या सुरग मिला है तुम्हें? यही कि यह वेबन जिस मेटल चे बनता है वो धरती पर मिलता ही नहीं है तो जरूर यह किसी दूसरे प्लानेट या लोग से आया होगा इसका मतलब क्या हुआ पता है? क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि अकर यह वेबन किसी दूसरे प्लानेट या लोग से आया है तो हो सकता है कि नकाब पोश भी किसी दूसरे लोग से आया हूँ मेर्टेल के पारे में इंफोर्मिशन लिकर आदा हूँ तब तक आप त्यान रखना कि मम्मी मुझे जादा मिस्टा करे ठीक है मुझे विवान को अभी रोकना पड़ेगा थम जाए पाओ, रोख जाए जाच रोख लो करोनाजी इसको आप आज विवान यह क्या? तू डिनर टेबल पे बैठने वाला था? यह डाइब मानने वाला था? वह ममी, क्या है ना? यह आपका खाना देखने में इतना टेष्टी लग रहा है तो आज तो मैं अगम जम के खाऊंगा तो इसलिए पेट में जगा कर रहता है वाम-प करके यह, 1, 2, 4, 5, 6 पेट में जगा करने के चकर में खाना थंडा हो जाएगा चलो आओ, बैठो तुम लोग सब खुशी बात तो सही है मतर-पनीर का डेष्ट थंडा होने की बाद साड़ सॉंग जैसा हो जाएगा ओके दिनर करके ही चला जाओंगा भी लोग इसकी ना बने कोई बात मा के पास कटे इसकी पूरी रात वैसे विवान मैं ही सोच रही हूँ कि तू और खुशी आज रात को मेरे साथ सोना ताकि मैं तुम दोनों को लोरी गाकर सनाओ क्यों? क्यों क्या? मा हूँ तुम्हारी? तुम पर लाड़नी चता सकती क्या? हाँ ममी, मुझे भी आपकी लोरी बहुत पसंद है मुमी के दिल में आज ही इतनी ममत्या पढ़ानी थी आज तो तू भी लुक नहीं जा पाएगा विवान तू भी लुक प्रॉज भी आज़नी इतनी जाएगा तू रहनी के ले तोभा तोभा ग्याल मना रख आएगा अज़नी बचने के लिए ये सब पहना हुआ है मुझे आपने मुझे इसे जोकिम परे जगह के क्यो बेचा सिधा सिधा बताओ तबाताबा क्या हुआ वर्ना हाँ बताता हूं बताता हूं पर राजा दुरसल बात यह है आजकल धर्टी लोग पर एक खतरनाक विशानू कहला हुआ है इसका नाम है कोबोना विशानू दर्टी बाले उसे कोबोना वाइरस बोलते है बहरानी ने मुझे उस चगा दे जाता जहां से वो विशानू और उसका इलाज में सके यह बताओ तबातोबा के तुम्हे उस जगह का पता चला या फिर ऐसे ही मूर्खो की थरा खाली हाथ लोटाए हो आज जगह का तो पता चल क्योंकि विशानू ही एक ऐसा जाल है जिसमें वो नकाब पोश फस जाएगा जे माफ करना विवान लेकिन उस छुप शक्ती के बारे में उझे के लिए ही पता लगाना पड़ेगा अच्छी बात तो यह है कि सर्वकाल ने मुझे उस चुपेशक्ति के बारे में एक सुराग दिया है बस एक बार वो चुपेशक्ति मुझे मिल जाए फिर मैं तुम्हें सब सच सच पताऊंगा विवान अखिर कौन से हो सकती है वो चीज जो खुदी अपना पिता है जो खुदी अपनी माता है जो सधियो पुराना है जो खुद अपना विधाता है क्या हो सकता इस पहेलिता जवाँ अरे खुशी तुम? अरे तुम यहां इतनी रात को या कर रही हो? मैं? मैं हाँ पानी पीने आई थी लेकिन आम बताओ दे बुरिया आप यहां पे लिविंग रूम में इतनी रात को क्या कर रही हो खेले अरे क्या बढ़ पढ़ा थे आप माता, पिता, सद्यों पुराना मैं, मैं, मैं मैं तो बस मुझे नीन नहीं आ रही थी इसलिए मैंने भजन काना शुरू कर दिया वो मन को शांती मिलती है ना इसलिए इसलिए आखिर में वोपन किस्टे चो रहा है था और क्यों गया हो ग्रो वेशाना चूक के से गया हो ग्रो वेशाना चूक के से गया है मैं चाहूं तो निशाने गुड़ते हुए पंची पर भी लगा सकता हूं वैसे तुम्हारे लिए मैं एक ब्रेकिंग न्यूज लेकर आया हूं उस लेटर में न्यूज न्यूज तो न्यूज चैनल पर आता है ना लेटर में कप्चा नहीं लगा जब से बालवीर मेरा हत्यार अपने घर में चुपा के रखने लगा नो ब्रो तुम गलत चमच रहे वह वैपन मैंने चुराए नहीं था वह तुम चिल भाई कहीं इस तूदू मैमे के चक्कर में वह ब्रेकिंग न्यूज कहीं ओल्ड न्यूज ना बन जाए तुमना सा कोई बहुत बड़ा गेम शुरू करने वाले हैं नंबी एनेंग खेलने के लिए तयार होचा बालवीर कौंचा गेम अर्यो हलो आदीर यूज देकर काड़ रहो आद पश्का डगा बोतार नहीं पड़ेगा अर्ष्ट वैपका नुरानी चेरा देख कर ही रहूंगा अगर खुली आँखो से सूरज को देखोगे तो चेरा जल जाएगा विवान नहीं चलेगी I promise क्योंकि विवान को सन्राइज और संसेट देखना हो बहुत पसंद है मैं सन्राइज और संसेट वाला सं नहीं हूं मैं जून की गर्भी वाला सं हूं सो बी कैफुल मुझे कैफुल रहने को बोल रहे हूं और खुट पीयरफुल दोकर बाग रहे हूं सिंपल जी बात है विवान सूपर हीरो की आइडेंटीटी हमेशा सीक्रेट रनी चाहिए लेकिन दो सूपर हीरो की बीच में कैसा सीक्रेट हम् परेट हमारे ठीवनत आता है हमारे पिता है माता है शकति एक ऐसे जीव में चुपी है जो खुध ही अपना पिता है जो खुध ही अपनी माता है जो सदियों पुराना है जो अपना ही विधाता है इस पहेली को सुलचा लोगे तो उस द्वार तक पहुच जाओगे तांक यू विवार दीवा करी का चांस ही नहीं पिया और फ्री में रांक यू मुलकी निकल गए अब तुमनासा कुंसा खेड खेलने वाली है तुमनासा नकाब पोस्ट ने तुम्हाई अगली ओचन के बाई में विवान तो जेताब ने दे दिया है ठीक है कुछी मुझे हर पल की जानकारी देती रहो यह तुम हमें कहां ले आई हो तुमनासा वहमार हम लबरोटी जा रहे हैं लबरोटी लबरोटी नहीं लबरोटी री यानि प्रयोग शाला यहां पर वेजानि खर बिमारी का इलाज ठुनते हैं लबरोटी जी है अजा अंदर चले कौन है आप लोग और अंदर कैसे आ गया और यह यह क्या पैन रखक है आप लोगों ने किसी नाटक मंडली से आयों क्या जाओ बाहर निकलो हम अंदर कैसे आये इस चीज की चंता तुम मत करो बलकि फिक्र इस चीज की करो कि तुम लोग यहां से बाहर कैसे जाओगे हमें डिश्रब मत करिये, हम यहाँ एक बहुत खतरनाक वाइरस का इलाज ढून रहे है, जो पूरी दुनिया में फैल रहा है अच्छा, उसी की शाबाशी देने के लिए तुम्हें यहाँ पर आई हूँ तुम्हें बहुत खुरूप्ष कौन हो तुम लोग, सिक्यूरिटी, सिक्यूरिटी बाहर निकाले इनको अरे, इतना नाराज होने वाली बात क्या है, इतना जलने की जरुद नहीं है, तुम्हें भी शाबाशी मिलेगी सब बेहोशी हो गए ना कौन है? हुआ भी शूरussa कत्š Iraq कि अभी शिर्णा पूरिण टोопас कि शिर्णाए कि गऩाशी हो आbot अब इस विशानू के जहर से धर्ती लोग पे मचेगा मत्तलि के हरोर मेरी जान में फसजायेगा नकाब पोश कि अप्टेश रच्छ।